Hello guys, good morning. तो ये वाली वीडियो आपको जो लेक्चर नंबर फाइव है अधिगम का, उसके बाद में देखनी है, ठीक है। मैंने वहाँ पे बहुत अच्छे से आपको वाइगोत्स्की थ्योरी के बारे में समझाया है, जिसके अंदर जेड पी डी भी बताया था कि जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट जो होता है वो वाइगोत्स्की ने बताया था उसके बारे में, और उन्होंने इसके फोल्डिंग के बारे में भी बताया था, ठीक है। बट फिर भी मुझे आ, मैं मतलब हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ कि आपको फिर भी जेड पी डी में कुछ ना कुछ कन्फ्यूज़न रह गया होगा। मैंने वहाँ पे अपना हंड्रेड परसेंट दिया, आपको समझाया भी अच्छे से। जिनको समझ में आ गया बहुत अच्छी बात है, जिनको समझ में नहीं आया वो सिर्फ ये दो लाइनें और ध्यान रख लेना कि जो जीन पियाजे थे उन्होंने ये बोला था कि जो एक बच्चा है उसका कितना डेवलपमेंट हुआ है वो एज के अकॉर्डिंग एग्जैक्टली बताया जा सकता है कि भाई ये दस साल का है, इत, इसका इतना डेवलपमेंट हो चुका होगा, या फिर ये बारह साल का है, इसका इतना डेवलपमेंट हो चुका होगा। बट वाइगोत्स्की कहते हैं कि जो बच्चा है कितना डेवलप हुआ है हम नहीं बता सकते, क्योंकि हम उसको माप नहीं सकते, ठीक है, एग्जैक्ट नहीं बताया जा सकता, ओनली अनुमान लगाया जा सकता है। और यही कॉन्सेप्ट है, इसी को ही जेड पी डी बोला था कि जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट, कि मतलब हम सिर्फ अनुमान लगा सकते हैं, हम एग्जैक्ट नहीं बता सकते, ठीक है। अब ये जेड पी डी क्या था, इसमें मैंने आपको ये भी बताया था कि जैसे किसी भी बच्चे को कोई टास्क दिया, मान लो इतना उसका जो मस्तिष्क है इतना विकसित है कि वो यहाँ तक उस टास्क को कंप्लीट कर सकता है, बट आगे वो कंप्लीट नहीं कर पा रहा है, क्योंकि टास्क कंप्लीट करने के लिए इतना डेवलपमेंट होना ज़रूरी है। तो वो किसी न किसी अन्य व्यक्ति के हेल्प लेता है। जैसे मैंने आपको कोचिंग का एग्जांपल दिया था कि कोई स्टूडेंट है जिससे मैथ के सवाल सॉल्व नहीं हो रहे, तो वो हेल्प लेगा कोचिंग के टीचर्स के से, और उसके बाद में जब उसका मस्तिष्क का लेवल इतना डेवलप हो जाएगा तो उसके बाद में वो उन सवालों को कर सकता है। तो वही चीज़ है जेड पी डी। तो ये वाला एक सेकंड कलर चेंज कर लेती हूँ। तो ये वाला जो क्षेत्र है ना जेड पी डी, जो मतलब पहले से एक तो उसका मतलब पहले से जितना डेवलप उसका मानसिक वाला था उतना तो ठीक है ना, कि पहले से उसमें इतनी कैपेबिलिटी थी, उसका मानसिक योग्यता उतने उस उस बच्चे की इतनी थी, ठीक है वो बात तो। बट जब किसी से हेल्प मिली तो ये जो आपको ग्रीन वाला क्षेत्र दिख रहा है इतना और उसका मानसिक विकास हो गया, ताकि वो उस टास्क को पूरा कर सके, उन सवालों को पूरा कर सके, ठीक है। तो ये जो आपको ग्रीन ग्रीन दिख रहा है ना, यही जेड पी डी है। तो ये बताओ ये कैसे निकल के आएगा? ऑब्वियस है ये तब निकल के आएगा जब ये तब निकल के आएगा जब जो अभी मतलब वर्तमान में जो मानसिक स्थिति है जो अन्य व्यक्ति के हेल्प लेने के बाद में हुई थी ये वाली, इसमें से अगर आप ये माइनस कर दोगे जो पहले थी स्टूडेंट की, तो जेड पी डी निकल आएगा ना। मतलब जेड पी डी के अंदर ये जो ग्रीन वाला पोर्शन दिख रहा है ना, ओनली यही Z P D Z P D है। देखो जैसे मैं अब अब यहाँ पे और भर देती हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। मतलब जो उसका पहले से जितना डेवलपमेंट हो रखा है उसका कोई लेना देना नहीं है, बट अन्य व्यक्ति के हेल्प लेने के बाद में जो डेवलपमेंट हुआ है ना, मैटर वो चीज़ करती है, ठीक है। तो I hope अब आपको जेड पी डी में कोई डाउट नहीं रहा होगा। इससे ज़्यादा अच्छे से एक्सप्लेन मैं नहीं कर सकती बेटा, ठीक है। थोड़ा आप समझने का ट्राई करो। वैसे तो मुझे नहीं लगता वहाँ पे कुछ भी समझ नहीं आया हो, बट अगर नहीं आया तो अब आपके डाउट क्लियर हो जाएंगे। इसके बाद में जो इसके फोल्डिंग है वो भी मैं आपको थोड़ा सा बता देती हूँ, क्योंकि एक एक स्टूडेंट को जानना था कि इसके फोल्डिंग और शेपिंग के अंदर क्या अंतर है, ठीक है। तो देखो इसके फोल्डिंग जो होती है वो टेम्परेरी होती है। इसके फोल्डिंग तो आपको अच्छे से समझ में आई होगी, क्योंकि वहाँ पे क्या है ना कि हाँ मतलब स्टूडेंट को एक लेवल तक पहुँचाना है या बच्चे को कुछ अच्छी आदतें सिखानी है तो उसको सपोर्ट दिया जाता है, ठीक है। आ, जैसे कि मैंने आपको वहाँ पे चॉकलेट का एग्जाम्पल दिया था, मतलब उस लेक्चर के अंदर कि जैसे बच्चा कोई स्कूल नहीं जाता है तो उसको बोलते हैं ले भाई तू चॉकलेट ले ले, और जैसे ही उसको आदत पड़ जाती है स्कूल जाने लग जाता है, हम उस, उसको वापस से हटा लेते हैं, मतलब हम उसको फिर चॉकलेट देना बंद कर देंगे, ठीक है। तो इसी वजह से बोला गया कि ये टेम्परेरी है, जब तक उसमें अच्छी आदत डेवलप नहीं हो जाती या जब तक वो एक लेवल तक नहीं सीख जाता तब तक हम इस तरह सपोर्ट देते हैं। और जैसे ही वो सीखना चल, जैसे एक छोटा बच्चा होता है वो चल नहीं पाता है, राइट, तो उसको उसके घर वाले हाथ पकड़ के चलाने का ट्राई करते हैं ना। तो जब वो चलना सीख जाएगा तो फिर अंगुली पकड़ के चलाना छोड़ देंगे ना। तो वही चीज़ होती है, वो जो अस्थायी सहयोग दिया जाता है ना वही स्केफोल्डिंग है, ठीक है। I think इससे बेस्ट एग्जाम्पल नहीं हो सकता। इसके अलावा जो क्रिया प्रसूत अनुबंधन था, स्किनर का सिद्धांत जो मैंने आपको अधिगम लेक्चर नंबर फोर में बताया था, वहाँ पे मैंने आपको सेपिंग के बारे में बताया था, बट अगर फिर भी किसी को डाउट रह गया हो तो वो सुन सकता है कि उन्होंने जो क्रिया प्रसूत अनुबंधन का सिद्धांत दिया था ये दिया था स्किनर ने, और स्किनर ने इस सेपिंग के ऊपर बहुत बल दिया है। और इन्होंने ये बोला है कि जिस प्रकार कुम्हार मिट्टी के बर्तन को निश्चित आकार देता है, उसी प्रकार प्रयोगकर्ता जो है वो प्राणी के व्यवहार को भी व्यवस्थित कर देता है, है ना, और मतलब व्यवस्थित रूप प्रदान करता है। तो यार ये तो सेपिंग नाम से ही पता चल रहा है कि उसको एक अच्छी आकृति, मतलब जैसे कुम्हार मिट्टी के बर्तन को निश्चित आकार देता है, वो किसी भी आकार में उसको ढालता है, वैसे ही प्रयोगकर्ता प्राणी को व्यवहार, प्राणी के जो व्यवहार होता है उसको व्यवस्थित रूप प्रदान करता है। जैसे कि उन्होंने एक एग्जाम्पल दिया था कि चूहा है, ये ये जो चूहा है उसको यहाँ पे ये भूल भुलैया पार करने के बाद में, है ना, खाने तक पहुँचना है, ठीक है, एक सेकेंड। तो उन्होंने यही बोला कि यहाँ पे मान लो कोई चूहा है, इसको इस भूल भुलैया को पार करने के बाद में यहाँ पे खाना रखा हुआ है, और इन्होंने बोला था कि पहले अनुक्रिया होगी उसके बाद में उद्दीपक होगा, राइट, ये बोला था स्किनर ने। तो इन्होंने ये चीज़ बोली कि जब ये चूहा इस भूल भुलैया को पार करेगा तभी इसको खाना मिलेगा। हो कोई ज़रूरी थोड़ी एक बार चूहा गया और उस उसको भाई रास्ता पता पता चल गया भाई यहाँ एग्जैक्ट है ऐसे ही जाना है, नहीं, वो कि, कितनी बार पता नहीं, शुरू शुरू में जब रास्ता नहीं पता होगा तो इस दीवार से टकराए टकराए, कभी इधर टकराए, कभी इधर टकराए, कभी इधर, और फिर एक टाइम ऐसा आएगा कि उसको पता चल जाएगा भाई इधर दीवार है, इधर जाऊँगा तो टकरा जाऊँगा, सीधा सपाट जाएगा और खाना खा के खुश, ठीक है। तो उन्होंने यही बोला है कि प्रयोगकर्ता प्राणी के व्यवहार को एक व्यवस्थित आकार प्रदान करता है, मतलब वो यही चाहता था कि चूहा कहीं टकराए ना, डायरेक्ट जाए, और आराम से मज़े से खाना खा ले, ठीक है। तो वो उसने किस व्यवहार से, मतलब एक बार एक बार बताओ, अगर चूहे ने इधर उधर टकराना छोड़कर सीधा चल के खाने तक पहुंच गया, अगर एक बार इन्होंने ये रास्ता, इसने ये रास्ता देख लिया, तो एक बार बताओ मुझे, आप सोच के बताना, क्या चूहा दूसरी बार इस भूल भुलैया में जाएगा तो कभी दीवार से टकराएगा? I think मेरे हिसाब से तो नहीं, क्योंकि जब उसको पता ही है कि रास्ता है ऐसे है। आप खुद को ले लो, हाँ स्किनर ने एग्जाम्पल चूहे पे किया था, बट आप अपना एग्जाम्पल भी ले सकते हो। जब आपको पता नहीं होता है कि बचपन में जैसे स्कूल से घर, स्कूल से घर और घर से स्कूल जाने का रास्ता कौन सा है, तो मम्मा आपको छोड़ने आती थी, राइट। बट एक टाइम के बाद में जब आप आपको बोला कि आप खुद चला जाओ, खुद चला जाए स्कूल यहाँ पे और घर यहाँ पे, तो थोड़ा सा आप लोग सोचोगे यार कहीं कोई गली में नहीं, बहुत बार होता है आप नई जगह जाते हो तब भी गलती से किसी गली में घुस जाते हो, है ना। बट एक बार आपको पता चल गया कि भाई रास्ता ऐसे ही है, मुझे सीधे सीधे जाना है, लेफ्ट लेना है, राइट लेना है, एक बार आपको पता चल गया रास्ता ऐसा है, तो रास्ते तो याद रहेंगे हैं, या गलियों के रास्ते तक भूल जाओगे? अगर भूल जाओगे तो ठीक है, ये चूहा नहीं भूलता, ठीक है, भूल भुलैया में सीधे जाता है और खाना खा लेता है। तो इसका जो व्यवहार में ये जो परिवर्तन हुआ है ना यार, यही सेपिंग है, ठीक है। I hope अब आपको कोई डाउट नहीं रहा होगा। ये वीडियो बनाने का पर्पज़ यही था क्योंकि मुझे लग रहा था कि आपको जेड पी डी फिर भी क्लियर ना हुआ हो, तो जेड पी डी और स्केफोल्डिंग और सेपिंग, अब इनको मिक्स मत कर लेना, क्योंकि जेड पी डी और स्केफोल्डिंग के बारे में वाइगोत्स्की ने बताया था, बट जो सेपिंग है उसके बारे में ये बताया था, बताओ आप, बताओ बताओ, थोड़े दिमाग दौड़ाओ, स्किनर ने, ठीक है। तो ये छोटू सा डाउट था, मुझे लगा आपको डाउट होगा इसीलिए वीडियो बना दी। और अगर थोड़ा बहुत रह भी जाए तो यार साइंस वाले तो रट्टा मारने में माहिर होते हैं, थोड़ा एडजस्ट कर लिया करो, ठीक है। Bye bye.